भाशा, भूशा, भोजन अलग, संस्कृती, प्रकर्ती, पर्यावर्ण, वातावर्ण अलग, लेकिन संस्था की सफलता की खुश्बू यहां तक खीच लाई शुरू-शुरू में असहज, परेशान, लेकिन फिर सब बातों को भूल, जुट गया पढ़ाई में और आज देश ही नहीं, दुनिया के सर्वसेस्ट मेडिकल कॉलेजों में से एक, एमस दिल्ली के MBBS प्रथम वर्ष में है, हम बात कर रहे हैं, सीकर से धाई हजार किलोमेटर दूर, आसाम के सुदुर, धेमाजी जिले के, अमुला पट्टी कस्वे से सीकर CLC पढ़ने आए, फ एमस दिल्ली से बने, बेटे को डॉक्टर बनाने के लिए, एक अदद संस्था की तलाश शुरू हुए, दोस्तों रिश्टिदारों से चर्चा की, टेवी अखवार के विग्यापन देखे, फेस्बुक, यूट्यूब विजिट किया, जिग्यासु पुटा ने सब कुछ फिर एक दिन नज़र पड़ी यूट्यूब के एक वीडियो पर, जिसमें संस्था संचालक रात के एक बज़े अपनी टीम के साथ बच्चों से स्टेडी केंप में बात कर रहे थे, पहली बार तो आखों को विश्वास नहीं हुआ कि इतनी बड़ी संस्था का मालिक रात क को एक बज़े तक बच्चों के लिए कैसे जग सकता है, क्योंकि पढ़ाने का काम तो दिन में हो जाता है, बाद में गहराई में जाकर छान भी इनकी तो पता चला कि वहां तो रोज ही ऐसा होता है, संस्था संचालक आठ हजार बच्चों को नाम से जानता है, हर बच्चे क की रिपोर्ट टिप्स पर रखता है, एक एक बच्चे की प्रॉबलम खुद सुनकर मिटाता है और देर रात तक बच्चों के लिए जाकता है, रबिंद्र पेगू की मानों तलाश पूरी हो गई हो, मन्जिल मिल गई हो, उस संस्था का नाम था CLC और उस जुनूनी संचाल का नाम था इंजिनियर श्रवन CLC, पितापुत्र ने बिना एक दिन गवाए सामान पैक किया और सीकर रवाना हो गए, एक पल के लिए भी नहीं सोचा कि घर से धाई हजार किलोमेटर दूर, दसवी पास एक छोटा सा बच्चा, वहां कैसे रहेगा, लेकिन कहते हैं कुछ क करने के लिए मौसम नहीं मन चाहिए, साधन सभी जुट जाते हैं, सिर्फ संकल्प का धन चाहिए, फरविश ग्यारवी बारवी में CLC, सीकर पढ़ता रहा, समय के साथ वातावरन में ढलता रहा, महंती, शालीन और सौम्य, फरविश दिन प्रती दिन अपनी मंजिल के और संस्था के अनपैरलर, अकेडमिक कुरिकुलम, शेडियूल, सिस्टम, परसनल केर, डाउट काउंटर, स्टेडी मैटेरियल, टेस्ट क्वालिटी, नाइट स्टेडी कैम्प, इवनिंग असेमली, सभी सुविधाओं का फरविश ने भरपूर फायदा उठाया, उपर से नि थ्यासी परतीशत अंक पराप्त किये, बेटे के सपने के पूरा होने से परीजिन इतने आलादित हुए कि संस्था के सफल विध्यार्थियों के लिए आविजित, समान समारो विजयो सवं में परीजिनों ने आसामी परंपरा के साथ संस्था निदेशक इंजिनियर श्रव पीठ कर उटकर पीठ पे अपनी जोला रखकर घर से दूर चले आये हैं। से होंगे सपने पूरे एक आस लिए पलकों पर अपनी सब कुछ छोड़ चले आए हैं मीलो चल कर गिर कर उठकर घर से दूर चले आए हैं घर से दूर चले आए हैं